अन्तिम सप्ता में हैं, 2022 बस आने ही वाला है, आप सभी 2022 के स्वागत की तैयारी में जुटे हैं, लेकिन उत्सा और उमंग के साथ ही ये समय सचेत रहने का भी है, आज दुनिया के कई देशों में कोरोना के नए वेरियंट ओमिक कोरोन की बजह से संक्रमन बढ़ रहा है, भारत में भी कई लोगों के ओमिक्रोन से संक्रमित होने का पता चला है, मैं आप सभी से आग्रह करूँगा कि पैनिक नह करें, हाँ, सावधान रहे, सतर्क रहे, मास्क उसका भरपुरूप योग करें, और हाथों को थोड़ी थोड़ी देर पर धुलना, इन बातों को हमें भूलना नहीं है, आज जब वाइरस म्यूटेट हो रहा है, तो हमारी चुनोतों क्या सामना करने की ताकत और आत्म विस्वास भी मल्टिप्लाइ हो रहा है, हमारी इनोवेटिव स्पिरीड भी बढ़ रही है, आज देश के पास अठारा लाख आईसोलेशन बेट्स हैं, पांच लाख आउक्सिजन सपोर्टेड बेट्स हैं, एक लाख चालिस हजार आईसी यू बेट्स हैं, आईसी यू और नोन आईसी यू बेट्स को मिला दें, तो नब्वे हजार बेट्स विशेश तोर पर बच्चों के लिए भी हैं, आई देश में तीन हजार से जादा पी एसे ऑक्सिजन प्लांट्स कायम कर रहे हैं, चार लाख ऑक्सिजन सिलिंडर्स देश भर में दिये गए हैं, राज्यों को जरूरी दमाओं की बफर डोस तयार करने में सहायता की जा रही हैं, उन्हें परियाप तो टेस्टिंग किर्ज भी मुहया कराई जा रही हैं, साथियों, कोरोना वैस्वीक महामारी से लड़ाए का अब तक का अनुभव यही बताता हैं, कि व्यक्तिगत स्तर पर सभी दिशान निर्दर्शों का पालन कोरोना से मुकाबले का बहुत बड़ा हत्यार हैं, और दूसरा राती आ रहे हैं, वैक्षिनेशन, हमारे देश ने भी इस बिमारी की गंभीरता को समझते हुई हैं, बहुत पहले वैक्षिन निर्मान पर मिशन मोड में काम करना शुरू कर दिया था, वैक्षिन पर रिसर्च के साथ साथ ही, एप्रूबल प्रोसेसिस, सप्लाइ चेन, डिस्टिबुशन, ट्रेइनिंग, आईटी सपोर्ट सिस्टिम, सर्टिफिकेशन पर भी हमने निरंतर काम किया, इन तैयारियों का ही नतीजा था, कि भारत ने इस साल, 16 जनवरी से, अपने नागरिकों को वैक्षिन देना शुरू कर दिया था, ये देश के सभी नागरिकों का सामोहिक प्रयास और सामोहिक इच्छा शक्ति है, कि आज भारत 141 करोड वैक्षिन डोज के अभुत पुर्व और बहुत मुश्किल लक्ष को पार कर चुका है, आज भारत की वैस्क जनसंख्या मैं से 61 प्रतिशत से जादा जनसंख्या को वैक्षिन की दोनों डोज लग चुकी है, इसी तरह वैस्क जनसंख्या मैं से लगभग 90 प्रतिशत लोगों को वैक्षिन की एक डोज लगाई जा चुकी है, आज हर भारत्वासी इस बात पर गर्व करेगा कि हमने दुनिया का सबसे बड़ा, सबसे विस्तारित और कठीन बहुगोलिक स्थित्यों के बीच इतना सुरक्षित वेक्सिनेशन अभियान चलाया कई राज्य और विशेस तोर से टूरिजम के द्रश्टी से महत्वपन राज्य जैसे गोवा, उत्तराखन, हिमाचल जैसे राज्यों ने शत प्रतिशत सिंगल डोज वेक्सिनेशन का लक्ष हासिल कर लिया है आज देश के दूर सुदूर गाओं में जब शत प्रतिशत वेक्सिनेशन की खबरे आती हैं तो मन को संतोष होता है यह प्रबान है हमारे हेल्थ सिस्टिम की मजबूती का हमारी टीम डिलिवरी का हमारे हेल्थ केर वरकर्स के डेडिकेशन और कमिटमेंट का और देश के सामान्य मानवी के अनुशासन और विज्ञान में उनके विश्वास का हमारे देश में जल्दी ही नेजल वेक्सिन और दुनिया की पहली डीने वेक्सिन भी शुरू होगी साथियो कोरोना के खिलाब भारत की लड़ाई सुरू से ही बैज्ञानिक सिद्धानतों बैज्ञानिक परामर्श और बैज्ञानिक पद्धती पर आधारित रही है पिछले ग्यारा महिने से देश में वेक्सिनेशन अभ्यान चल रहा है देशवासी इसके लाब भी महसुस कर रहे हैं उनकी रोजमर्रा की जिन्दगी सामान्य हो रही है आर्थिक गतिविधियों भी दुनिया के कई देशों की तुलना में उत्साहजनक रही है लेकिन सात्यों हम सभी जानते हैं कि कोरोना अभी गया नहीं है ऐसे में सतर्कता बहुत जरूरी है देश को सुरक्षित रखने के लिए देशवासीयों को सुरक्षित रखने के लिए हमने निरंतर काम किया है जब वैक्सिनेशन शुरू हुआ तो उसमें भी बैज्ञानिक सुझाओं के आधार पर ही इताय किया गया कि पहली डोज किसे देना शुरू किया जाए पहली और दूसरी डोज में कितना अंतराल हो स्वस्त लोगों को कब वैक्सिन लगे जिने कोरोना हो चुका है उन्हें कब वैक्सिन लगे और जो को मॉर्बिलिटी किसे ग्रस्त है उन्हें कब वैक्सिन लगे ऐसे निर्णय लगातार किये गए और ये परिस्तितियों को संभालने में काफी मददगार भी साबिद हुए है भारत ने अपनी स्थिती परिस्तिती के अनुसार भारत के वैग्यानिकों के सुझाव पर ही अपने निर्णय लिये है वर्तमान में ओमिक्रोन की चर्चा जोरो पर चल रही है विश्म में इसके अनुभव भी अलग-अलग है अनुनमान भी अलग-अलग है भारत के वैग्यानिक भी इस पर पूरी बारीकी से नजर रखे हुए हैं इस पर काम कर रहे हैं हमारे वैक्सिनेशन को आज जब ग्यारा महिने पूरे हो चुके हैं तो सारी चीजों का वैग्यानिकों ने जो अध्यान किया है और विश्व भर के अनुभवों को देखते हुए आज कुछ निर्णय लिये गए हैं आज अटल जी का जन्मदिन भी हैं क्रिस्मस का तेओहार भी हैं तो मुझे लगा कि इस निर्णय को आप सब के साथ साजा करना चाहिए साथियों 15 साल से 18 साल की आयू के बीच के जो बच्चे हैं अब उनके लिए देश में वैक्सिनेशन प्रारब होगा 2022 में 3 जन्मदिन को सुमवार के दिन से इसकी शुरुवात की जाएगी यह फैसला कोरोना के खिलाब देश की लड़ाई को तो मजबूत करेगा ही स्कूल कॉलेजों में जा रहे हैं हमारे बच्चों की और उनके माता पिता की चिंता भी कम करेगा साथियों हम सब का अनुभव है कि जो कोरोना वारियर्स है हेल्थ केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं इस लड़ाई में देश को सुरक्षित रखने में उनका बहुत बड़ा योगदान है वो आज भी कोरोना के मरीजों की सेवा में अपना बहुत समय बिताते हैं इसलिए प्रिकोशन के द्रस्टी से सरकार ने निर्ण लिया है कि हेल्थ केर और फ्रंट लाइन वर्कर्स को वैक्सिन की प्रिकोशन डोजबी प्रारंब की जाए इसकी शुरुवात दोहजार बाइस में दस जनवरी सुमवार के दिन से की जाएगी साथियों कोरोना वैक्सिन का अब तक का ये भी अनुभव है कि जो अधिक आयूवाले हैं और पहले से ही किसी न किसी गंभीर बिमारी से पीडित है उन्हें प्रिकोशन लेना सलाग योग्य है इसको धान में रखते हुए साथ वर्षे उपर की आयूके को मर्मिडिटी वाले नागरिकों को उनके डॉक्टर के सलापर वैक्सिन की प्रिकोशन लोज का विकल्प उनके लिए उपलब्द होगा ये भी दस जनवरी से प्रारम होगा साथियों मेरा एक आगरह है कि अफ़ा भ्राम और डर पैदा करने के जो प्रयास चल रहे हैं उनसे बचना चाहिए हम सभी देश वाच्चों ने मिलकर अब तक दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सिनेशन अभ्यान चलाया है आने वाले समय में हमें इसको और गती देनी है और विस्तार देना है हम सभी के प्रयास ही कोरोना के खिलाप इस लड़ाई में देश को मजबूत करेंगे आप सबता बहुत बहुत धन्यवाद तो इस वक्त की बड़ी खबर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने राष्ट को समोधित करते हुए बताया कि 15 से 8